हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Classic Kissey में। बॉलीवुड इंडस्ट्री के कोई ना कोई किस्से सुर्खियों में छाए रहते हैं, जो दर्शकों को बेहद दिलचस्प लगते हैं। वैसे देखा जाए तो फिल्म इंडस्ट्री एक ऐसी जगह है जहां पर कब क्या हो जाए इसके बारे में बता पाना बहुत ही मुश्किल है। अक्सर देखा गया है कि किसी न किसी स्टार से जुड़ा हुआ कोई ना कोई किस्सा सोशल मीडिया पर काफ़ी तेज़ी से वायरल होता रहता है। बॉलीवुड में पर्दे के पीछे के कई किस्से ऐसे होते हैं जो दर्शकों को फिल्म जितने ही दिलचस्प लगते हैं। ऐसा ही एक किस्सा है mithun chakraborty और hema malini का, जब एक फिल्म को लेकर दोनों के बीच बहस हो गई थी। hema malini और mithun chakraborty दोनों ही बॉलीवुड का बड़ा नाम रहे हैं। आज दोनों राजनीति में सक्रिय हैं। सबसे खास बात यह है कि दोनों ही सितारे बीजेपी से जुड़े हैं। हालांकि एक फिल्म के दौरान दोनों सितारों के बीच खूब बहस हो गई थी। यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और press the bell icon. Mithun Chakraborty और hema malini ने कई फिल्मों में साथ में काम किया है। दोनों बॉलीवुड का बड़ा नाम रहे हैं। आज दोनों ही राजनीति में सक्रिय हो चुके हैं। mithun chakraborty और hema malini दोनों एक्टर्स भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हैं। hema malini मथुरा से दूसरी बार लोकसभा सांसद बनी है, तो वहीं mithun chakraborty ने बंगाल चुनाव के मद्देनजर बीजेपी की सदस्यता ग्रहण की है। एक बार दोनों के बीच काफी बहस हो गई थी। आइए जानें पूरा मामला। ये बात है साल 1988 की, जब mithun chakraborty और hema malini को फिल्म गलियों का बादशाह में कास्ट किया गया था। उन दिनों hema malini तो इंडस्ट्री की मशहूर हीरोइन थी ही, साथ ही मिथुन भी बहुत बड़े स्टार हुआ करते थे। इस फिल्म में दोनों के बीच कई बोल्ड सीन्स फिल्माए गए थे। खबरों की माने तो इस फिल्म के दौरान mithun chakraborty ने निर्देशक से कहा था कि hema malini के मुकाबले फिल्म में उनके सीन ज़्यादा रखे जाएं। उन्होंने कहा था कि hema malini के कुछ सीन फिल्म से हटा देना चाहिए। वहीं hema malini को निर्देशक और mithun chakraborty की इस बातचीत का पता चल गया था। hema malini ने पता किया कि फिल्म में उनके और mithun chakraborty के निभाए कुछ बोल्ड सीन को भी फिल्म से हटा दिया गया था। इसके बाद hema malini का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया और वो निर्देशक के पास जा पहुंची। उन्होंने mithun chakraborty और निर्देशक शेर जंग से कहा कि अगर फिल्म में इंटीमेट सीन नहीं रखने थे तो फिल्माए क्यों? क्या यह एक तरह का शोषण नहीं है?
इसके बाद फिल्म के निर्देशक शेरजंग सिंह ने कहा कि उन्होंने फिल्म के वही सीन हटाए हैं जो उन्हें लगा कि जरूरी नहीं है, लेकिन hema malini किसी भी तरह से सुनने को तैयार नहीं हुई। इसके बाद उन्होंने फिल्म के दूसरे अभिनेता राजकुमार से इस बात की शिकायत की। राजकुमार उन दिनों hema malini को लाइक करते थे, लेकिन वो उनसे अपने दिल की बात कह नहीं पाए थे। hema malini ने जब उनसे शिकायत की तो राजकुमार ने भी डायरेक्टर को खूब डांटा, जिसके बाद डायरेक्टर ने सफाई देते हुए कहा कि फिल्म से सिर्फ उन्हीं सीन्स को हटाया गया है जो जरूरी नहीं है। कहा जाता है कि उस फिल्म के बाद mithun chakraborty और hema malini के बीच लंबे समय तक कड़वाहट बनी रही। हालांकि समय के साथ चीजें सुधरी और उनमें फिर दोस्ती हो गई। आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा please comment, like and share this video. फिर हम मिलेंगे एक नई इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ। जब तक के लिए good bye and thanks for watching.